हलो, आज मैं आपको पॉंचो पर डिजाइन डालना सिखाऊंगे कि कैसे हम पॉंचो पर डिजाइन डाल सकती है यह देखिए हम स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले तो हम सीधी से लाई लगाएंगे यह देखिए के बिलकुर से लिजाइ लगाएंगे तक ताले देखिए लगाएंगे फोर लाइन्स लगाएंगे हम नीचे बिवारी फोर लाइन्स नीचे लग चुकी है इसके बाद हम उपर लाइन जी आएंगे पहले सीधी तो इस बाइब लगाने के हुए जाने है नियुक्त रूप दोनों पॉंचों के एक साथ भी जना सकती है इसलिए मैं आपको वीडियो बनाने के हुए कि आप अच्छे से देख सकते हैं इसलिए मैं आपको एक ही दिखा रही हूँ कि एक पॉंचे पर हम अच्छे से डियान कैसे डाल सकती है जाने है झाल झाल और दो दो बड़ी 0 कि देखिए स्लाई लग चुकिए सीधी स्लाई हमने लगा लिए देखिए अभी हम इसके बीच जो कपड़ा है यह वाला इसमें डालेंगे यह देखिए पहले में आपको मारकर के साथ पता देती हूँ बहुत ही सिम्पल और सीधर रहा ही ना जो आप बहुत ही पसानी से डाल चकते हो इसको देखिए इसके बुरू पर हम स्लाईल लगाएंगे यह देखिए मैं दिखा रही हूँ आपको पहले ऐसे हमने स्लाईल लगानी है अगर आप पहुंचे बना रहे हैं तो सबसे पहले ऐसे मारकर के साथ आप नहीं जान लगा लें इसके बादी स्लाईल लगाएं तो आपको इजी रहे गाई झाल नहीं ऊचाई लगाएं यहले लगाएंगे झाल लगाएंगे झाल क्यूआंगे झाल झाल कि अब हिम दिछों से सिलाई लगाएंगे इसकी पहले ऊपर से लि töख्त डाल लिए अब यह में रेची सिल लगाएंगे यहां पर पहले वाली इसल्ए करने या को सेंटर आये वहीं पर दूसरी जो स्वाइल हमारे उसका वहीं पर आना चाहिए है तब ही अच्छे शी ज़िएंगर कि अगर दोनों के सेंटर अलग लग होगे तो अच्छे शी आइने विलएग तो मेंग आपने के दक्राइब अभी हमने यासे एक डिजाइन डाला है सेंटर में ऐसी हम दूसरी सलाई भी लगाएंगे इसे इसमें बाक्स को लड़ी एन बनना है इसके बीच में से अभी हम इसे देंगे चुलाई एक डिजाएंगे अभी हम लास्ट सलाई लगाएंगे इसके बीच में से लास्ट सलाई लेके आएंगे अभी हम त्यारे एक सलाई हमने नीचे से उठानी है और दूसरी सलाई हमने उपर से शुरू करनी है अगर आपके करेंगे तब ही हमारे याइंगे अच्छे से बनेगा तब ही जो बाक्स इसे अच्छे से बन पाएंगे वो क्पीप रिदो थो और दुरूओ हुआ है यह देखिये हमारा डिजाईन बनकर रेडिया है अगर आप चाहो तो इन लाई के वीच में स्क्रॉल भी डाज सकते हो यही जो हमने लाई चोड़े इसमें स्क्रॉल भी डाज सकते हो और इसके सेंटर वाली लाइन में भी स्क्रॉल लेकर आ सकते हो जैसे आप डिजाइन को थोड़ा चेंज करना चाहते हो तो ऐसे कर सकते हो